तो बस सामने वाले बंदों ने मुझे कर दिया है नॉकआउट और अब यहाँ पे हम पे हो रहा है रश। अब ये बंदे जो है पूरे चार है, मतलब ये पूरी स्क्वाड है। अब ये हम पे कर रहे हैं रश, तो देखना यह है कि मैं इनका रश रोक पाता हूँ कि नहीं। तो जय हिंद दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं कि हम फिर से एक बार आ चुके हैं स्क्वाड वर्सेस स्क्वाड का गेम प्ले लेके। अब फिर से हम एक बार जा रहे थे निम्बस आइलैंड पे, ऐसा ही इसका नाम है, शायद मैंने कहीं पे देखा था। अब यहाँ पे काफी सारे बंदे आए थे, जैसे कि हमेशा की तरह आते हैं। काफी सारे बंदे हमारे सामने थे जो कि लूटा लाटी कर रहे थे। हमको यहाँ पे गन मिलना बहुत ही मुश्किल हो गया था, तो मुझे यहाँ पे शॉर्ट गन मिल जाती है। तो देखो भाई एक एक करके कैसे पेलते हैं। अब यहाँ पे हमने दो बंदे नॉकआउट कर दिए थे और इनके काफी सारे बंदे जो थे, मतलब काफी तो नहीं होंगे, लेकिन इनके दो बंदे जो थे जिनमें से एक मेरे पीछे नॉकआउट पड़ा हुआ था। अब तुमको मैं ऐसा बंदा दिखाने वाला हूँ जो देख के तुम्हारी आंखें चौंक जाएंगी। अब ये बंदा देखो, ये बंदा पूरा का पूरा दिमाग यहाँ पबजी में ही खर्च कर देता है। अब देखो, और इसकी मौत इतनी आसानी से होगी ना, तुम लोग भी देखोगे भाई क्या बंदा था। ये देखो भाई, एक ही हेड में इसका काम 25 हो गया और इसकी सारी की सारी मेहनत बेकार चली गई। 10-12 शील्ड लगाने के बावजूद भी इनका काम यहाँ पे 25 हो चुका था। इनका लास्ट वाला जो बंदा था मेरे ख्याल से मेरे सामने की तरफ होना चाहिए, ये रहा। लेकिन तभी सामने से कुछ बंदे आते हैं। अब इसको मैं फिनिश करने जा नहीं सकता था क्योंकि आगे से मेरे बंदे आ रहे थे। अब ये बंदे मुझे देख चुके थे, मतलब मैं यहाँ से निकल नहीं सकता था, तो मैं थोड़ा सा पीछे आता हूँ। अब ये बंदा क्या करता है ना भाई साहब, बहुत ज़्यादा फास्ट था ये बंदा। अब मेरे को लगा कि इस बंदे को मैं यहाँ पे नॉकआउट कर दूंगा, ये ओपन से आ रहा है, है कि नहीं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। अब देखो, देखा भाई, तुरंत इसने एक शील्ड तैयार कर ली जिसकी वजह से ये बच गया। अब पीछे से मुझे फुटस्टेप आते हैं, मैं यहाँ पे पीछे जाता हूँ, लेकिन मेरे पीछे जो शील्ड वाला बंदा था वो मुझे पेल देता है। तो वहां से हम निकल जाते हैं। निकलने के बाद हम यहाँ पे आते हैं, हमारे भाई साहब को कोई दिख गया था। तो हमारा एक टीममेट सामने वाले बंदों का एक बंदा नॉकआउट कर देते हैं। तो करना क्या था, हम यहाँ पे गाड़ी उठाते हैं और रश करने के लिए निकल जाते हैं।
तो मैं यहाँ पे तुरंत एक बंदा नॉकआउट कर देता हूँ और पीछे आ जाता हूँ। मैंने बोला भाई तुमको जो करना है कर लो, मैं यहाँ से नहीं हिलने वाला। लेकिन थोड़ी देर बाद मुझे पता चलता है कि इनका कोई भी बंदा यहाँ पे बचा हुआ नहीं है। लेकिन जैसे मैं यहाँ से जाता हूँ मुझे आगे की तरफ से कुछ फुटस्टेप्स आते हैं। इसका मतलब यहाँ पे इनका एक बंदा बचा हुआ था जो कि इस वॉल के पीछे था, जिसको हम यहाँ पे ग्रेनेड से उड़ा देते हैं। चलो भाई जॉन विक, अब यहाँ का मामला मेरे ख्याल से पूरा का पूरा साफ हो चुका था। तो हम यहाँ पे थोड़ी सी लूटालाटी करते हैं, उसके बाद में हम यहाँ पे ड्रॉप वगैरह लूट लेते हैं, जिसमें से मुझे ग्रोजा मिल जाती है। अब ग्रोजा उठाने के बाद मेरा कॉन्फिडेंस ऑफ लेवल बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाता है और मैं इसे गुस्से गुस्से में यहाँ पे गाड़ी ठोक देता हूँ। लेकिन यही बहुत बड़ी गलती थी। अरे यार बस एक ही रह गया था, अगर इसको पेल देता तो बहुत ही बढ़िया हमारा क्लच हो जाता। लेकिन कोई बात नहीं, हमारे चार नंबर ने हमें यहाँ पे बचा लिया। वैसे ऐसा बहुत ही कम बार होता है जब हमको चार नंबर या फिर कोई बचा लेता है। अब यहाँ पे हम बंदों की खोज में निकल पड़े थे। अब यहाँ पे मुझे कुछ दिखता तो नहीं है, लेकिन फायर आता है तो मैं समझ जाता हूँ कि बंदा यहीं पे है, जिसको कि हमारे टीममेट्स यहाँ पे पेल देते हैं। अब इसी बंदे ने हमको ऊपर की तरफ मारा था तो हम इसको भी पेल देंगे, लेकिन इसको हम थोड़ा जलील करेंगे, उसके बाद में इसको मौत देंगे।
मिनी मिनी
अब यहाँ पे हमने इस बंदे को भी ठिला दिया था। अब यहाँ पे आसपास मेरे ख्याल से कोई भी नहीं दिख रहा था, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बैंडेज वगैरह लगा ली क्योंकि मेरी हेल्थ थोड़ी सी कम हो चुकी थी।
चल रहा
अब यहाँ पे वैसे भी कोई आने वाला नहीं था क्योंकि जोन यहाँ पे आ चुका था। ये जो मशीन वगैरह जो भी है ऊपर जाने का रास्ता यह बंद हो चुका था। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा टहल रहा था, तभी मैं देखता हूँ कि ऊपर से कुछ आ रहा है।
सामने सामने सामने। लेफ्ट में भी उतर रहा है। दो उतरे।
तो अभी यहाँ पे ऊपर से दो बंदे गिर चुके थे जो कि पैराशूट से आए थे, मतलब ऊपर से कोई कूदा होगा। तो मैंने सोचा भाई जल्दी जल्दी बग्गी उठा लो और इनको जल्द से जल्द पकड़ लो, वरना ही कहीं पे गुम हो जाएंगे तो हमें बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे। तो पहले तो इनको पकड़ते हैं। अब इन लोगों का भी यहाँ पे काम हो चुका था। हमारे यहाँ पे बारह किल हो चुके थे, जो कि बहुत बढ़िया बात नहीं है, लेकिन कम से कम ठीक ठाक है। अब यहाँ पे हम आते हैं, हमें यहाँ पे थोड़े से फुटस्टेप वगैरह आते हैं। सामने की तरफ एक बंदा भी था जो कि मुझे यहाँ पे नॉकआउट कर देता है, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है, हमारे यहाँ पे टीममेट जिंदा है जो कि हमको यहाँ पे शायद बचा लेंगे। अब हमको जिसने नॉकआउट करा था उसको हम देखो कैसे पेलते हैं। चलो बेटा बोलो जय श्री राम। इसको हमने पेल दिया है यहाँ पे, क्योंकि ये बंदा बहुत ही तगड़ा खेल रहा था तो मेरे को शायद एक गन फाइट में हरा सकता था, लेकिन मैंने इसको ग्रेनेड से पेल दिया क्योंकि ग्रेनेड में कोई गन फाइट वगैरह जैसा नहीं होता। तो भाई छोड़ो कल की बात है, हम यहाँ पे आ चुके थे। अब यहाँ पे मैं आ चुका था तो मुझे सामने की तरफ एक गाड़ी दिखती है, तो मैं थोड़ा सा डाउटफुल हो जाता हूँ। मैंने सोचा भाई गाड़ी यहाँ पे क्या कर रही है, क्योंकि गाड़ियाँ तो यहाँ पे स्पॉन होती नहीं है कि नहीं। अब आगे की तरफ कुछ बंदे थे जो कि छुपे हुए थे मेरे ख्याल से, लेकिन उनको बिल्कुल भी पता नहीं था कि हम यहाँ पे आ चुके हैं। लेकिन जब मैं यहाँ पे पीक वगैरह करने लग जाता हूँ तो उनको शायद पता चल जाता है कि मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। अब ये बंदे यहाँ से वहाँ भाग रहे थे, तो मैंने सोचा भाई हील वगैरह कर लेते हैं, लेकिन मुझे सच बताऊँ तो बहुत ज़्यादा आलस आ रहा था हीलिंग करने का। तो मैं यहाँ पे पीक वगैरह करके देखता हूँ, लेकिन तभी ये बंदा मुझे नॉकआउट कर देता है।
प्लेस चेंज कर लो नेड आया। दरवाजा बंद है। वो सामने वाले घर से पीक ले रहा है। मैं क्या
फिनिश करो दोनों को दोनों को फिनिश।
लास्ट वाला बंदा मेरे सामने आता है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्नाइपर वगैरह करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन मेरे से घंटा भी कुछ नहीं होता क्योंकि स्नाइपिंग मुझे इतनी आती नहीं है।
ये वाला वो
तो मैं यहाँ पे अंदर एक मौली फेंक देता हूँ, जिसकी वजह से वो बंदा हम पे रश ना करे और हम यहाँ पे अपने टीममेट को रिवाइव दे सके, है कि नहीं। अब इनका एक बंदा था जो कि हमारे सामने नॉकआउट पड़ा था, उसको हम स्पेक्टेट करने के लिए भेज देंगे बहुत ही तुरंत।
ओ भाई आवाज़ इतनी अच्छी है इसकी।
तो मैं यहाँ पे फिर से एक बार एक मौलिक कर देता हूँ, जिसकी वजह से वो बंदे डर के पीछे भाग जाते हैं। और अब देखो इनकी मौत। अगर तुम इस एंगल से उस बंदे को मारते हो तो उसको घंटा भी पता नहीं चलेगा कि वो बंदा कहाँ से मार रहा है, मतलब तुम कहाँ से मार रहे हो। अगर तुम तुरंत यहाँ से जंप करके उसको मारते हो तो शायद ही उसको पता चले या फिर उसको भनक भी ना लगे कि तुम वहाँ से भी आ सकते हो, मतलब कि तुम वहाँ से भी गोली चला सकते हो। लेकिन तुमको वहाँ ज़्यादा देर नहीं रुकना है। अगर सामने की तरफ दो तीन बंदे हैं तो वो तुमको पेल सकते हैं। ये एक छोटे से टिप थी। तो बस यार वहाँ की स्क्वाड निपटाने के बाद हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे हम अपनी बग्गी उठाते हैं और आगे की तरफ चल देते हैं। और जैसे हम वहाँ स्क्वाड हाउस की तरफ निकल जाएंगे हमारा यहाँ पे चिकन डिनर हो जाएगा। चलो बेटा बोलो जय श्री Ram.
Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.
हाउस की तरफ गया।